नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। दोस्तों, हम आजकल अखबारों, समाचारों और सोशल मीडिया में ग्राम प्रधान बीडीसी तथा अन्य चुनाव संबंधी खबरों से जरूर रूबरू हुए होंगे। आज हम इस वीडियो में ग्राम प्रधान के चुनाव के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। चुनाव कैसे होता है? गाँव में प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद ग्राम प्रधान का चुनाव कराया जाता है। राज्य सरकार के द्वारा इसके लिए निर्वाचन आयोग को स्वीकृति प्रदान की जाती है। इसके बाद निर्वाचन आयोग के द्वारा अधिसूचना जारी की जाती है। अधिसूचना जारी होते ही आचार संहिता को लागू कर दिया जाता है। अब जो व्यक्ति ग्राम प्रधान या सदस्य के पद पर चुनाव लड़ना चाहता है, उसको एक निर्धारित समय अवधि के अंदर पर्चा दाखिल या आवेदन पत्र को जिले के निर्वाचन अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत करना होता है। इसके बाद निर्वाचन कार्यालय के द्वारा प्रत्येक आवेदनकर्ता को एक चुनाव चिन्ह प्रदान किया जाता है। अब सभी प्रत्याशी के द्वारा चुनाव प्रचार किया जाता है। ये चुनाव प्रचार निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार किया जाता है। इसके बाद निर्धारित तिथि को मतदान कराया जाता है। मतदान के पश्चात मतगणना की जाती है। जिस प्रत्याशी को अधिक मत प्राप्त होते हैं, उसे ग्राम प्रधान पद पर निर्वाचित किया जाता है। निर्वाचित सदस्य को निर्वाचन अधिकारी के द्वारा प्रमाण पत्र प्रदान किया जाता है। पंचायत चुनाव में नामांकन से संबंधित जानकारी उत्तर प्रदेश में पंचायती चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा संपन्न कराए जाते हैं, अर्थात इस चुनाव की पूरी जिम्मेदारी इन्हीं की होती है। वर्तमान समय में पंचायत चुनाव कराने के लिए आयोग द्वारा युद्ध स्तर पर कार्य किया जा रहा है, यहाँ तक कि आरक्षण सूची जारी कर दी गई है और 15 मार्च तक आपत्ति दर्ज करने के लिए समय दिया गया है। इसके पश्चात स्टेट गवर्नमेंट की स्वीकृति मिलने के पश्चात निर्वाचन आयोग द्वारा तिथियों की घोषणा की जाएगी। मीडिया से प्राप्त जानकारी के अनुसार इन चुनावों की तारीखों की घोषणा मार्च के अंतिम सप्ताह में किए जाने की संभावना है। चुनाव के लिए तिथियों की घोषणा होने के बाद चुनाव लड़ने वाले सभी प्रत्याशियों को अपने पद के अनुसार एक निर्धारित तिथि के अंदर नामांकन पत्र दाखिल करना होता है। इसके लिए सबसे पहले प्रत्याशी को जिला निर्वाचन कार्यालय से नामांकन पत्र प्राप्त करना होता है। इसके लिए उन्हें कुछ शुल्क का भुगतान करना होता है। ये शुल्क पद के अनुसार अलग अलग होता है, जो इस प्रकार है। ग्राम प्रधान व बीडीसी पद के लिए तीन सौ रुपए हैं। क्या होती है ग्राम सभा? किसी गांव के कुल व्यक्तियों की संख्या जिनका नाम वोटर लिस्ट में सम्मिलित हो, इन व्यक्तियों के समूह को ग्राम सभा कहा जाता है। एक ग्राम सभा में 200 या इससे अधिक व्यक्तियों का होना आवश्यक है। ग्राम प्रधान एक ग्राम सभा में एक अध्यक्ष का निर्वाचन किया जाता है।
जिसे ग्राम प्रधान, सरपंच अथवा मुखिया के नाम से जाना जाता है। पंचायत चुनाव नामांकन हेतु दस्तावेज़ पंचायती चुनाव में ग्राम प्रधान, क्षेत्र पंचायत सदस्य, जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों को अपने नामांकन पत्र के साथ कुछ आवश्यक दस्तावेज़ जमा करने होते हैं। यदि इस डॉक्यूमेंट्स में कोई दस्तावेज़ उपलब्ध नहीं है तो प्रत्याशी का नामांकन खारिज कर दिया जाएगा। नामांकन हेतु आवश्यक दस्तावेज़ इस प्रकार है: Aadhaar card, voter ID card, PAN card, police चरित्र प्रमाण पत्र, मूल निवास पत्र, ऑनलाइन तहसील द्वारा निर्गत संपत्ति का घोषणा पत्र जिसमें चल व अचल संपत्ति का शामिल हो, ऑनलाइन माध्यम से बना हुआ जाति प्रमाण पत्र, जमानत राशि, शौचालय संबंधित प्रमाण पत्र, नाम निर्देशन पत्र, प्रारूप फिफ्टी रुपए के स्टाम्प पर शपथ पत्र, आयु प्रमाण पत्र पंचायत समिति या जिला परिषद से प्रमाणित। युवा कल्याण संबंधी कार्यों को कराना ग्राम प्रधान का एक प्रमुख कार्य है। ग्राम प्रधान के द्वारा राजकीय नलकूपों की मरम्मत व रखरखाव किया जाता है। ग्रामीण स्तर पर चिकित्सा और स्वास्थ्य संबंधी कार्य ग्राम प्रधान की सहमति के द्वारा कराया जाता है। ग्राम पंचायत महिला एवं बाल विकास संबंधी कार्य को करती है। पशुधन विकास संबंधी कार्य ग्राम प्रधान के द्वारा कराए जाते हैं। समस्त प्रकार की पेंशन को स्वीकृत करने व वितरण करने का कार्य ग्राम पंचायत के माध्यम से ग्राम प्रधान करता है। राशन की दुकान का आवंटन और निरस्तीकरण ग्राम पंचायत के द्वारा किया जाता है। पंचायती राज्य संबंधी ग्राम स्तरीय कार्य ग्राम प्रधान के द्वारा कराया जाता है। ग्राम पंचायत में जितनी भी कच्ची पक्की सड़कों का निर्माण होता है, सभी ग्राम प्रधान को ही देखने होते हैं। साथ ही पानी निकासी के ड्रेनेज की भी व्यवस्था भी करनी होती है। ग्राम पंचायत की ज़िम्मेदारी होती है कि ग्रामीणों के पशुओं के पीने के पानी की व्यवस्था करने की ज़िम्मेदारी होती है। ग्राम प्रधान का वेतन कितना होता है? उत्तर प्रदेश राज्य में ग्राम प्रधान का वेतन थर्टी फाइव हंड्रेड रुपए है। इसके अतिरिक्त उन्हें यात्रा भत्ता एवं अन्य खर्चों के रूप में फिफ्टीन थाउज़ेंड रुपए प्रति माह प्राप्त होते हैं। प्रधान बनने के लिए ज़रूरी योग्यता वन। उम्मीदवार की उम्र कम से कम 21 साल होनी चाहिए। वैसे भारत में वोट डालने के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष है। टू। उम्मीदवार को भारत का नागरिक होना चाहिए। थ्री। उम्मीदवार की मानसिक स्थिति ठीक होनी चाहिए। फोर। उम्मीदवार के किसी मामले में दोषी करार दिए जाने के सजायाफ्ता नहीं होना चाहिए। ग्राम प्रधान को शपथ कौन दिलाता है? चुनाव जीतने के बाद ग्राम प्रधान और सभी सदस्यों को पीठासीन अधिकारी या ग्राम पंचायत सचिव के द्वारा शपथ ग्रहण कराई जाती है। ग्राम प्रधान के कार्य ग्राम पंचायत को विलेज काउंसिलिंग के नाम से जाना जाता है। प्रत्येक गाँव में जहाँ एक हज़ार से अधिक जनसंख्या एक ग्राम पंचायत का गठन किया जाता है। इसका अध्यक्ष ग्राम प्रधान होता है। इसका कार्यकाल फाइव वर्ष का होता है। गांव के विकास के लिए ग्राम पंचायत के द्वारा कई प्रकार के कार्यों का निष्पादन किया जाता है। इन कार्यों को करने में ग्राम प्रधान की मुख्य भूमिका होती है। ग्राम पंचायत कृषि कार्य की रूपरेखा तैयार करती है और कृषि संबंधी व्यवधानों को अपने स्तर पर सही करने का प्रयास करती है। गांव का चतुर्मुखी विकास करना एक, एक ग्राम प्रधान की मुख्य जिम्मेदारी होती है। इसके लिए ग्राम प्रधान गांव के प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालय का निरीक्षण करता है और उसमें आवश्यक चीजों की पूर्ति के लिए उच्च अधिकारियों से वार्तालाप करता है। युवा कल्याण संबंधी कार्यों को कराना ग्राम प्रधान का एक प्रमुख कार्य है। प्रधान को पदमुक्त करने का तरीका, यदि कोई ग्राम प्रधान अपने कार्यों का निर्वहन ठीक से नहीं कर रहा है तो उसे पद से हटाया भी जा सकता है। प्रधान को समय से पहले पद से मुक्त करने के लिए जिला पंचायत राज अधिकारी को एक लिखित सूचना देनी पड़ती है, जिसमें ग्राम पंचायत के आधे सदस्यों के हस्ताक्षर होना आवश्यक है। लिखित सूचना में प्रधान को पद क्यों हटाना चाहते हैं, इसके कारणों का भी उल्लेख होना चाहिए। हस्ताक्षर करने वाले ग्राम पंचायत सदस्यों में से थ्री सदस्यों का जिला पंचायती राज अधिकारी के समक्ष उपस्थित होना होगा। लिखित सूचना प्राप्त होने के थर्टी दिनों के अंदर जिला पंचायत राज अधिकारी गांव में एक बैठक बुलाएंगे। बैठक में उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के टू थ्री बहुमत से प्रधान को पदमुक्त किया जा सकता है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप ग्राम प्रधान चुनाव संबंधी समस्त जानकारियों से भलीभांति परिचित हो गए होंगे। कृपया आपसे निवेदन है कि ये वीडियो अपने दोस्तों में अवश्य शेयर करें और इस तरह के वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।